हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ दर्शना और आपका स्वागत है दर्शना स्कीचन में स्ट्रॉबेरी और आइस क्रीम की सीजन आ गई है आपने अभी तक आइस क्रीम ना बनाई होतो जल्दी से बनाए Healthy Strawberry Ice Cream वो भी बीना essence और food color बिल्कुल natural और creamy Strawberry Ice Cream बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर Amul Fresh Cream और वो ले रही हूँ मैं 200 ग्राम यूज़ करने से पहले इसे एक गंटा freezer में रखे उसके बाद 2 गंटे के लिए से freeze करे जिससे कि इसका बरफ है वो पिगल जाए और ये अच्छे से chilled हो जाए द्यान रखे कि ये क्रीम को डकन से नहीं निकालना है इसकी जो दो साइड है उसको हम cut कर लेंगे और उसकी जो उपर उपर की गाड़ी क्रीम है उसे हम निकाल देंगे ये क्रीम low fat होती है जिसे नीचे जो पतली क्रीम रह जाती है इसका use ना करे नहीं तो आपकी क्रीम नहीं बनेंगी अब इसे बीटर की मदद से बीट कर लेंगे पहले इसे एक स्पीड पे चलाते जाएंगे जब तक कि इसमें थोड़ा सा change ना दीखे उसके बाद स्पीड को बढ़ाएंगे और क्रीम को बीट कर लेंगे क्रीम पहले से डबल नहीं हो जाती तब तक इसे हम बीट करते रहेंगे देख सकते हो ये क्रीम बीट हो गई है आइस क्रीम बनानी के लिए आप केक की तरह क्रीम को इतनी ठीक नहीं कर सकते हो तब भी यह आईस क्रीम अच्छी ही बनेंगी नेक्स्ट इसमें एड करेंगे कंडेंस मिल्क 100 ग्राम ये भी मैंने होममेड बनाया है तो बहार से थोड़ी लो सुगर रखा है जिसकी रेसीपी मैंने पहले भी बनाई है जिसकी लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ चलिए तो घर पर कंडेंस मिल्क बनाना भी हो गया है बिल्कुल आसान अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत स्मूथ हो गया है अब इसमें एड करेंगे एक कप स्ट्रॉबेरी पल्प हाफ कप स्ट्रॉबेरी के छोटे छोटे पीसीस जो बहुत ही आपको आईस्क्रीम में चंकी लगेंगे अब इसे स्पून की मदद से मिक्स कर लेंगे और एर टाइट डिब्बे में ट्रांसपर कर लेंगे इसके उपर आप कोई भी ऐसी पॉलिथिन बैक को रखके डखकन को बन करके 7-8 गंटा या ओवरनाइट आइसक्रीम को सैट करने के लिए रख दे तैयार है नेचरल क्रीमी होममेड स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम इसे सर्व करते हैं स्कूप, स्पून या नाइव की सहायता से इसे निकाले और एंजोई करें आपको ये रेसिपी कैसी लगी कॉमेंट में जरूर बताइए अगर आपको हममेड स्ट्रॉबेरी जाम बनाना है तो लिंक में नीचे डिस्क्रीप्शन में दे रही हूँ रेसिपी को चेक आउट करें वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें जल्दी मिलेंगे अगली नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई थेंक्यू फर वाचिंग दर्सनास कीचन